नमस्कार, मैं professor S V S S Narayana Raju YouTube channel में आप सबका मैं स्वागत करता हूँ। आधुनिक युग hindi साहित्य के छायावादी युग के महाकाव्य कामायनी कामायनी में चिंता सर्ग से संबंधित विभिन्न पदों की व्याख्या की इस श्रृंखला में आज मैं और एक पद की व्याख्या करने जा रहा हूँ। यहाँ देखिए जयशंकरप्रसाद जी के पद देखिए कैसे यहाँ जिस प्रकार देवताओं के बहुत यशो आरामदायक जीवनी का जो वर्णन करते हैं, देखिए चलते थे सुरभित अंचल से जीवन के मधुमय निश्वास, कोलाहल में मुखरित होता देव जाति का सुख विश्वास। यहाँ देखिए सुरभित मतलब इसका अर्थ है सुगंधित, मधुमय मतलब मिठास से भरे, मुखरित ध्वनित होना, गूंजना। यहाँ देखिए चलते थे सुरभित अंचल से जीवन के मधुमय निश्वास, कोलाहल में मुखरित होता देव जाति का सुख विश्वास। देवताओं के सुगंध भरे वस्त्रों से भी आनंदमय जीवन के उद्गार से निकलते। यहाँ देखिए वस्त्रों का सुगंध और यहाँ देवताओं के इतने आलिशान जिंदगी, मतलब यहाँ उनके कोई ऐसी चीज कमी नहीं है, मतलब पूर्णतः एकदम सुखदायक जीवन ही है। मधुमय विश्लेषण जीवन के साथ जोड़ना है। इसका अर्थ यह है कि देवों के या देवताओं के उल्लास भरे आनंदमय उच्छ्वास निकलते हैं। यहाँ इसका कह, कवि का कहने का आशय यह है कि तात्पर्य है कि वे जो विचार प्रकट करते हैं उनमें जीवन की आनंदमयता ही सूचित होती है। किसी प्रकार के कष्ट, क्लेश, दुख या चिंता का उसमें लेश भी ना होता था। मतलब चिंता तो आई, मतलब उनका समय हमेशा आमोद प्रमोद में बीतता था, मतलब हमेशा जीवन भर इसको क्या कहते हैं, अय्याशी पूर्ण जीवन या बिल्कुल सुखमय विलासपूर्ण जीवन बिताते थे, जिसमें होने वाला शोरगुल देवताओं के सुखों की स्थायित्व मतलब स्थिरत, मतलब हमेशा परमानेंट है ये, पर भरोसे को सूचित करता था। इसका कहने का तात्पर्य है कि आमोद प्रमोद में मग्न देवताओं का शोरगुल यह सूचित करता है कि उनके ये सुख हमेशा बने रहेंगे, कभी ये सुख दूर ना होने वाले हैं। इसी घमंड के कारण, क्योंकि यह सृष्टि स्थिति लय कारक हमेशा समय समय पर समय के अनुसार चलते, इसीलिए काल चक्र से कोई परे नहीं है। सिर्फ एक सृष्टि स्थिति लय कारक श्रीमन नारायण, लक्ष्मी नारायण, विष्णु के अलावा बाकी सब काल चक्र से पड़ते रहते हैं, क्योंकि उनके नष्ट होने की देवताओं को तनिक भी आशंका नहीं होती थी। यहाँ देखिए, देवताओं के सुगंधित वस्त्रों के प्रभाव से सांसों में भी सुगंधमय निकलने का अर्ध ले तो अर्धापत्ति अलंकार होगा। यदि आंचल को हृदय का प्रतीक माने तो रूपकातिशयोक्ति अलंकार भी इसमें दिखता है। यहाँ इस पद में जयशंकरप्रसाद जी देवताओं के अयाशी पूर्ण जीवन और उनके आमोद प्रमोद सुख, मतलब क्या नहीं, मतलब हमेशा उनके लिए जिस कभी ये आशंका तक नहीं करते, कभी ये सोचता भी नहीं, कभी ये कल्पना भी नहीं करते हैं कि हम भी एक दिन काल के चक्कर में पड़ जाएंगे, लेकिन काल हमेशा के लिए शाश्वत है, मतलब वही श्रीमन नारायण ही शाश्वत है। इसे यहाँ इस पद के द्वारा देखिए, चलते थे सुरभित अंचल से जीवन के मधुमय निश्वास, कोलाहल में मुखरित होता देव जाति का सुख विश्वास विश्वास। क्योंकि देव जाति, क्योंकि मनु देव जाति का अंतिम, क्योंकि इसी को वैवस्वत मनु अलग अलग शब्द जो भी देते हैं, लेकिन वही मनु अंत में एकमात्र जीवित था। अब फिर पुनः सृष्टि का आरंभ फिर चिंता से आरंभ हो जाते हैं। यहाँ इसमें चिंता में बिल्कुल इसके द्वारा आगे आने वाली युग की सूचना देते हैं। चिंता से संबंधित, देवताओं से संबंधित उनके बहुत आमोद प्रमोद, उनके जो विलासमय जीवन का वर्णन इसमें जयशंकरप्रसाद जी ने अत्यंत सटीक वर्णन किया है, कह सकते हैं। बहुत बहुत धन्यवाद।